Hello and welcome दोस्तों, मैं हूं viren और आप देख रहे हैं techno viren. तो आगे मैं आज एक न्यू वीडियो के साथ। तो आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप instagram reels का जो कवर है उसको कैसे चेंज कर सकते हैं वीडियो अपलोड करने के बाद। तो वीडियो को Last end तक देखना, क्योंकि अगर आप पूरा नहीं देखेंगे तो आपको पूरा ये प्रोसीजर समझ नहीं आएगा। तो वीडियो को Last end तक देखना, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सिंपली इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। तो इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल में सेक्शन में चले जाना है, जहाँ पर आपको reels देखने को मिलती है। यहाँ से हम reels में आ जाते हैं। तो ये देख सकते हैं आपने मैंने दो reels upload कर रखी है। बेसिकली क्या होता है, आप कोई भी reels upload करते हैं, पहले एडिट कर देते हैं, म्यूजिक व्यूजिक लगा देते हैं, उसके बाद अपलोड कर देते हैं। तो अपलोड करने के बाद आपको लगता है कि इसका कवर चेंज हो होना चाहिए। तो कवर चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली जिस भी reels का कवर चेंज करना है सिंपली उसको ओपन करना है। यहाँ आप देख सकते हैं थ्री डॉट आपको देखने को मिल रहे हैं नीचे राइट साइड में। सिंपली थ्री डॉट पे टैप करना है। उसके बाद आपको एडिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली एडिट पे जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कवर का ऑप्शन आपको मिल रहा है, लेकिन आप यहाँ से कवर एडिट नहीं कर सकते। यहाँ से आप जो कैप्शन है उसको एडिट कर सकते हैं, लेकिन कवर एडिट नहीं कर सकते। तो वीडियो को छोड़ना मत। अब मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कि आप कवर कैसे एडिट कर सकते हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो मैंने reels upload कर रखी है, मैं उसका कवर एडिट नहीं कर सकता। यहाँ से मैं इसको ओके कर देता हूँ। तो अब आपको कवर एडिट करने के लिए क्या करना है, सिंपली थ्री डॉट पे फिर से टैप करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिल रहा है save to camera roll. Simply आपको सेव टू कैमरा रोल पे कर देना। आपको एक सेकेंड वेट करना पड़ेगा। तो जो भी आपकी reels का वीडियो था वो कैमरा रोल में चला गया है। तो बेसिकली क्या होता है, जैसे ही जस्ट आप वीडियो अपलोड कर देते हैं तब आपको लगता है चेंजिंग होनी चाहिए, तो लेकिन आप उसको चेंज कर नहीं सकते। तो अब आपने जो भी वीडियो अभी आप हमने कैमरा रोल में सेव किया वो एकदम जो पहले आपने म्यूजिक लगाया और जो भी आपने इफेक्ट डाले उसके साथ वो वीडियो शेयर हो गया, सेव हो गया। तब आपको सिंपली प्लस पे टैप करना है, यहाँ से रील सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से आपको कंटिन्यू करना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं आपको गैलरी का ऑप्शन मिल रहा है और हमने जो अभी रील्स शेयर सेव की थी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ये देख सकते हैं जो मैंने reels पहले अपलोड कर रखी है वो म्यूजिक के साथ आपको यहाँ पर ऊपर जो टेक्स्ट लिखा वो आपको यहाँ पर मिल गई है। सिंपली आपको जैसे यहाँ पर आपको न्यू reels upload करनी है, एक बार फिर से दिखा देता हूँ आपको। प्लस पे जाना है, यहाँ से रील सेलेक्ट करना है और जो हमने वीडियो डाउनलोड किया वो ये रहा। सिंपली इस पर टैप करना है, यहाँ से आपको ऐड कर देना, ऊपर ऑप्शन आपको ऐड का ऑप्शन मिल जाता है। तो इसमें अब आपको ना म्यूजिक ऐड करना है ना कोई इफेक्ट डालना है। जो आपने पहले reels डाल रखी है वो एकदम डिट्टो आपके डाउनलोड हो चुकी है।
तो इसके बाद आपको सिंपली यहाँ से ये डन हो चुका है, यहाँ से इस पर राइट एरो पे टैप कर देना है। यहाँ से आप और कोई एडिटिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, यहाँ से फिर आपको राइट पे टैप कर देना है। तो आप देख सकते हैं आपको कवर का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ से आप वीडियो में से कोई कवर चेंज कर सकते हैं या फिर गैलरी से भी आप कोई कवर उठा सकते हैं। तो इस तरह से आप कोई भी रील से आप उसको डायरेक्ट तो आप उसका कवर चेंज नहीं कर सकते, लेकिन आप एडिटिंग हो गई, म्यूजिक हो गया, उसको चेंज नहीं करना पड़ेगा। आपको reels वहाँ से मैंने जैसे बताया सिंपली वहाँ से डाउनलोड करनी है। यहाँ से मैं एग्जांपल के लिए एक बार कोई भी डाल देता हूँ कवर, यहाँ से मैं डन कर देता हूँ। यहाँ से आपको कैप्शन कॉपी कर लेना, यहाँ से आपको शेयर कर देना है। यहाँ से मैं अब आपको प्रोफाइल में आके दिखा देता हूँ। थोड़ा वो अपलोड होने में टाइम ले रहा है, एक सेकेंड, ये हो जाएगा अभी। तो आप देख सकते हैं जो मैंने नई reels डाली थी वो अपलोड हो चुकी है। और ये दोनों जो थर्ड नंबर reels है और फर्स्ट है सेम है डिट्टो एकदम, लेकिन इनके कवर चेंज है। तो इस तरह से आप कोई भी reels है आपको सिंपली पहले उसको डाउनलोड करना है, फिर आपको जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे आपको डिट्टो वो डाउनलोड मिल जाएगी और आप फिर उसका कवर चेंज कर सकते हैं। लेकिन सीधा आपको कवर चेंज करने का ऑप्शन अभी इंस्टाग्राम ने नहीं दिया है। ये एक छोटी सी ट्रिक थी जिसके थ्रू आप चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.